जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnline CLASSES में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके indian army written exam सभी ट्रेड्स के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर से लिए गए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि ये है मेरा whatsapp नंबर। अगर आपके पास में दोस्तों कोई भी indian army का किसी भी ट्रेड का कोई भी ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर पड़ा हुआ है तो आप हमें इस whatsapp नंबर पर भेज सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, ठीक है। ओके, क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, दिलवाड़ा मंदिर जो कि जैनियों का तीर्थ स्थान है, किस किस राज्य में स्थित है? Dilwara temple is situated in which state? Options आपके सामने हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो दिलवाड़ा टेम्पल है यानी कि दिलवाड़ा मंदिर, ये दोस्तों माउंट आबू में है और राजस्थान के सिरोही डिस्ट्रिक्ट में माउंट आबू है जहां पर ये मंदिर स्थित है, ठीक है। तो मंदिर कौन से राज्य में है? राजस्थान में है। कौन सी जिले में है? राजस्थान की सिरोही। और कहाँ पर है? माउंट आबू में। और ये किसका दोस्तों तीर्थ स्थल है? जैन धर्म का, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number two, which is the largest producer country of coffee? Coffee का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ऑप्शन है ब्राजील, चीन, रूस और भारत। तो दोस्तों कॉफ़ी का जो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर कंट्री है, सबसे बड़ा उत्पादक देश है, उसका नाम है ब्राजील। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, और इस क्वेश्चन में एक से मैं आपके लिए दो क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है। भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी कौन सी है? <clears throat> The oldest the oldest oil refinery in India is, ठीक है। तो आपको बताना है कि भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी कौन सी है, ठीक है। तो दोस्तों ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो सबसे पुरानी भारत की तेल की जो रिफाइनरी है वो है दोस्तों डिगबोई, आसाम में, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। अब दोस्तों एक चीज़ आपको और बता दें, ये सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी है। अगर बात करते हैं सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी की, तो ये दोस्तों गुजरात जामनगर में है, ठीक है।
लेकिन यहाँ पर पुरानी की बात हो रही है तो सबसे पुरानी रिफाइनरी कौन सी है? डिगबोई, जो कि असम में है, और सबसे बड़ी है जामनगर, जो कि गुजरात में है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number four, the largest irrigation canal in India is. Bharat की सबसे बड़ी सिंचाई नहर है। ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो भारत की सबसे बड़ी जो सिंचाई नहर है वो है दोस्तों इंदिरा गांधी कैनाल, यानी कि इंदिरा गांधी नहर। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, name the strait dividing India and Sri Lanka. Bharat और श्रीलंका को विभाजित करने वाली जल संधि का नाम बताइए। तो दोस्तों इन ऑप्शंस में से ऐसी कौन सी जल संधि है जो भारत और श्रीलंका को विभाजित करती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन के ऑप्शन आपके सामने हैं, मैं आपको आंसर बता देता हूं, क्योंकि अगर मैं आपको हर क्वेश्चन के ऑप्शंस बताऊंगा तो वीडियो जो है वो लंबी हो जाती है। ठीक है, तो जल्दी जल्दी हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों भारत और श्रीलंका को विभाजित करने वाली जो जल संधि है उसका नाम है दोस्तों पाक जल संधि। काफ़ी कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कोई भी समुद्र वगैरह नहीं है। तो भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी संधि है? पाक जल संधि। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number six, Khajuraho temple is located in which state of India? Khajuraho मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि खजुराहो मंदिर जो है वो भारत के मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन, हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? Where is Humayun's tomb located? ठीक है, तो हुमायूं का जो मकबरा है दोस्तों कहाँ पर है? दिल्ली में है। तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? ठीक है, तो आपको बताना है कि कर्क रेखा जो है वो भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन ए, आठ राज्यों से। तो क्या दोस्तों आप बता सकते हैं कि ये आठ राज्य जो हैं वो कौन-कौन से हैं? अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए, और जिनको नहीं पता है तो आप मुझसे सुन लें। ठीक है, तो ये दोस्तों आठ राज्य हैं, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा। ठीक है, इन आठ राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है। तो ऑप्शन कौन सा इसमें सही होगा? ऑप्शन ए आठ नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन, नेफ्रॉन किस अंग प्रणाली से संबंधित है? तो नेफ्रॉन जो है दोस्तों वो किडनी से संबंधित है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number ten, how many countries share their land border with India? Bharat के साथ कितने देश अपनी भूमि साझा करते हैं? तो दोस्तों भारत के साथ में कितने देश हैं जिनकी सीमा लगी हुई है, सिंपल सा ये क्वेश्चन पूछा गया है आपसे। तो ऐसे हैं दोस्तों सात देश, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब ये सात देश कौन से हैं वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। नंबर वन पे है दोस्तों चाइना, पाकिस्तान, भूटान, म्यांमार, अफगानिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश। ये सात सात कंट्री हैं दोस्तों, सात देश हैं जिनकी स्थल सीमा जो स्थल सीमा जो है वो भारत से मिलती है, ठीक है। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, who invented the revolver? Revolver का आविष्कार किसने किया था? तो रिवॉल्वर का आविष्कार किया था दोस्तों सैमुअल कोल्ट ने, जो कि अमेरिका के निवासी थे। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। पानी का हिमांक क्या है? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो का, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is the freezing point of water? तो देखिए यहाँ पर 100 degree Celsius, 4 degree Celsius, 32 degree Fahrenheit and 41 degree Fahrenheit का जो है वो ऑप्शन दिए गए हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि वाटर यानी कि पानी का जो हिमांक होता है, फ्रीजिंग पॉइंट होता है, वो 32 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। 32 डिग्री फ़ारेनहाइट या फिर 0 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो यहाँ पर 0 डिग्री सेल्सियस नहीं दिया गया है, इसीलिए दोस्तों 32 डिग्री फ़ारेनहाइट इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, sorry question number thirteen. Thirteen number question है, भारत में कितने तटीय राज्य हैं? How many coast line state are there in India? तो दोस्तों ऐसे कितने राज्य हैं भारत में जो कि तटीय राज्य हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का दोस्तों सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी नाइन राज्य, यानी कि नाइन स्टेट भारत में ऐसे हैं जिनकी जो सीमा है वो समुद्र से लगती है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही ऑप्शन मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पर नाइन नाइन स्टेट्स हैं। अब आप बता सकते हैं कि ये कौन कौन से स्टेट हैं, तो मैं आपको बता दूं। नंबर वन है गुजरात। गुजरात की जो सीमा है वो सबसे ज़्यादा तटीय राज्य है। और नंबर टू पर है एम एच यानी कि महाराष्ट्र। नंबर तीन पे है गोवा, उसके बाद में कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल। तो ये नौ राज्य हैं जो कि तटीय राज्य हैं। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number fourteen, which of the following glass is used to make lens? Lens बनाने के लिए किस निम्न में से किस ग्लास का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों फ्लिंट ग्लास का जो है वो उपयोग किया जाता है लेंस बनाने के लिए। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब दोस्तों चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 15 और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। भारत का सबसे ठंडा मरुस्थल कौन सा है? Which is the cold desert in India? तो भारत का सबसे ठंडा मरुस्थल है दोस्तों लद्दाख। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, 15 क्वेश्चन। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।